तो बाबा देवदी देव महादेव करते हैं ये तीन घड़ी तीन अपल तीन नक्षतर तीन समय तीन दिन में जो शूल मुझे समर्पित करता है उसके जीवन से में शूल हटा देता वो तीन दिन लिखें सकंद पुराण माराज बेसाक महिने में जो प्रदोश आती है बेसाक के महिने में बहुत ध्यान से सुनना भाई जो अपनी जिन्दगी से बहुत तंग आ गए हों परिशान हो गए हों कष्ट में जीवन जी रहे हों बहुत दुखी हो गए हों उनके लिए ये सकंद पुराण का चरित्र फिर मिले ना मिले अप्रेम से सुनना भाउस पहला बेसाक महिने की प्रदोश चाहे वो सनीचरी प्रदोश हो चाहे रविवार की हो सोंबार की हो मंगल की हो बुद्वार की हो गुरुवार की हो शुक्रवार की हो शनिवार की हो कोई विवार की हो पर बेसाक महिने की प्रदोश प्रदोष काल में शाम का समय सूर्य दूब रहा हो बस दूबा ही हो और उस समय पर सूर्य के डूबन के तुरंत बाद बाबा को धतूर के साथ में बेल पत्री ना चड़ाते हुए बेल पत्री के ब्रक्च के साथ काटे बाबा के शिवलिंग पर समर्पित करे जाते है महरनद अपनी जिन्दगी में अर्चनों को हटाने के लिए कि आप जिस वेफ़ार में उतरें स entrepreneur जिस न्मा करी में उत्रें आप दिल से करें आपको तरक्की मिलेगी आप हार नहीं सकतें नीचे नहीं आसा उन्नति पर ही चड़ें दियों एक विशाक मास की प्रदोश दूसरा शिवरात्री के दिन मध्यान का समय माराज जो बड़ी शिवरात्री होती है मागती बड़ी शिवरात्री के अंतरगत मध्यान का समय दोपाहर के ठीक बारा वजे चाहे फिर वो कोई भी दिन हो माराज शिवरात्री जिस दिन पढ़ रही हो उस दिन भी धतूरे के साथ बाबा को साथ काटे बेलपत्री के व्रप्ष के समर्पित होते हैं मार इसमें आप ये वाले जो काटे हैं जो शिवरात्री के दोपहर बारा वज़े वाले हैं अगर कोई मदिरा पीने वाला हो वैसन में डूबने वाला हो कोई जुआ खेलने वाला हो कोई गलत वैश्या व्रत्री करने वाला या अपने मार्गत से विचलीत कोई व्यक्ति है उसके लिए भी ये काटे बहुत काम आते हैं मारा दूसरा पारवती तेरे द्वारा तेरे नैन अश्रू से जो प्रगटा हुआ बेल का व्रक्ष है दुतिये शूल में वहाँ धारन करता हूँ तर्तिये शूल थीसरा शूल जो वर्णन करा गया महाराज भगवान स्रावन के महिने में स्रावन के महिने में जो भी दूसरा सुंबर पड़े जो भी पड़े टूसरा सुंबर है उस दूसरे सुंबर में रात्री के समये पर अर्थाथ सास्त्र अब घड़ी और पल का शिम्मन करेंगे तो रात्री के बज़ेंगे 10 से 12 बजह मारए 10 से 12 के बीच में धतूरे के साथ बाबा को शूल समर्पित होता है महाराज ये भी हमारी बांधाओं को हमारी तकलीफों को वेपार विसाय के लिए नौकरी सर्विस के लिए बहुत सारे एक्जाम में आप वेट लिए गवर्मेंट एक्जाम के लिए वेट लिए नहीं हो रहा ये तीन बार मेरे शंतर को बेल पत्री के ब्रच के शूल समर्पित होते है उसका आनंद पाना और उससे अपने को सुप्राप्त को कि बाबा बोलेनाथ जी के नए नशुरू से जो प्रगट हुआ वो रुद्राक्षा का पोधा है माता पारवती के नए नशुरू से जो प्रगट हुआ वो बेलपत्री का पोधा है और उमा और महेश जिस महेश के वंसज हैं महेश्वरी जिनकी बारा खाम प्रकटी है भगवान महेश के द्वारा वो महेश और उमा उमार महेश का जो चरित्र है कि उमार महेश का जब प्रागट हुआ उमार महेश जब दोनों आनंद में विवहोर होकर जब चलते हैं और दोनों के बेठने से तप मुद्रा से जो पोधा उत्पन होता है वो शमी का पोधा शमी का पोधा तो एक बात द्यान दखिए, शिवजी के द्वारा जो निर्मित हुआ, उसमें कोई शूल नहीं है, उसमें कोई काटे नहीं है, पारवती के द्वारा जो निर्मित हुआ, बेलपत्री का पोधा, उसमें काटे हैं, और पारवती के मिलन से भी जो अत्पन हुआ है शंकर के तो पार्वती जी इसकंद पुराण में प्रिश्ण कर रही है भोले नाट जी से कि प्रभू मुझे ये बताओ कि आपके द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें शूलता नहीं है पर मेरे द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें शूल क्यों आया है उसमें काटा क्यों आया है थोड़ा सा माता हूँ मेरी जीजी हो आपको थोड़ा बुरा तो लगेगा इस प्रिसंद को सुनकर पर लग जाए पर आज कथा निकली है तो सुन लिए कि शिवजी जिस रुद्राच को उत्पन कर रहे है उसमें शूलता नहीं है पर पारवती जी जो संग में मिली है उसमें भी शूलता है और पारवती के दवारा जो प्रगट वग हुआ बिल्पत्र उसमें भी शूलता है तो भगवान महादेव बोलते हैं पारवती मैं तुझे कुछ कहूं और कहने पर तुझे तेरे हिर्दाएं में कोई बात चुब है शूल लगे तो मुझे ठीक नहीं लगेगा नहीं नहीं आप कहिए प्रवु मैं सुनने के लिए तैयार हूँ आप तो बोलो कि कारण क्या है भगवान करते हैं पारवती बसंतर इतना है नारी का जो सुभाव होता है इस तरी का जो सुभाव होता है उसके हिर्दाएं में छोटी छोटी बात के शूल बहुत होते है जेठ ने ये कह दिया देवरानी ने ये कह दिया तुमारी मम्मी ये बोल दी तुमारे पापा ने ये कह दिया तुमारी बहनों ने ये कह दिया तुमारे भाई ने ये कह दिया तुमारे इस्वजार ने ये बोल दिया ये ये नारी के भीतर ये शूलता रहती तो पारवती जी बोली भगवान शिव बोले बस पारवती बात इतनी सी है कि जब मैं आराधना करने बेटता हूं तो मेरी दृष्टी में सम्मुक में कुछ नहीं होता कि कौन ने क्या करा है कौन ने क्या बोला है कौन क्या कर रहा है उससे मुझे मतलब नहीं होता उससे मुझे कोई मतलब बना पर पारवती जब तू अराधना करने भी बेटती है ना तो तेरी चित्त ब्रत्ती में कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में कोई शूल आई जाता कई माताओं की आदत देखी साथ बगवान की सेवा करने बेटी है तो भी भीतर थोड़ा सा शूलता भरी हुई है माराज बताओ इतने सारे भगवान इकटे कर लिए मैंने बोला तब उसे कि वहां रख ले थी बताओ इतने सारे यहां पर लाकर रख दी है अब इसकी सेवा करना पढ़ रही है अब यह करना पढ़ रहा है प्रशाद लेने के लिए रसोई घर में गई बगवान का भोग लगाने के लिए तुसमें भी शूलता आ गई इत्ते घंटों से मैं समान ढूंड रही फिरीज में मिली नीरा में रखे गई थी बगवान जाने कहां चले गई भगवानों को वस्त्र पिना रही है तुशुलता है अलमारी का ड्राज खोला इसमें मैंने समान रखा था न से भगवान का शंगार कहां चले गया कौन ने हाथ लगए धिर शूलता आ गई बोजन करने बेटे तुशूलता है कोई कारे के लिए जा रहे हो तुशूलता है अर्थात कहीं ना कहीं नारी के जीवन में शूलता बढ़ी हुई है और पारवती जब तुम भजन करो तब करो साधना करो भक्ती करो उसमें शूलता नहीं होना चाहिए पारवती जी ने कहा बोलेना तो क्या आप मुझे स्विकार नहीं करेंगे बिलपत्री के रूप में क्या मुझे स्विकार नहीं करेंगे शमी पत्र के रूप में पद्म पुराण इसकंद पुराण लिंग पुराण नर्वदा पुराण और्श्यु महा पुराण ये सारी पुराणे वर्णन करती है पारवती जी का खंड आनंद वर्चत कर रहा है वर्णन कर रहा है पारवती खंड वर्णन कर रहा है सती खंड वर्णन कर रहा है ओमा सहीता वर्णार कर रही है क्या आप मेरा ये बेल पत्र का स्वरूप आप धारण नहीं करेंगे इसमें शूलता इसलिए भगवान करते हैं नहीं नहीं धारण तो करूँगा पर शूल धारण नहीं करूँगा मैं शूल धारण नहीं करूँगा मतलब बेल पत्री में, काटे लगे रहते हैं बेल पत्री के उस डाली के अंदर काटे शूल रहते हैं, भगवन शुब वो धार्ण नहीं करते आप उस देल पत्री के आप बड़े प्रेम से आनंद से पत्ते को निकाल लीजिए, तोड़ लीजिए, उतार लीजिए, और फिर भगवान को वो प्रेम से समर्पित करो तो भगवान स्विकार करना पर भोले ना है